Hello guys, welcome back, this is Sakshi. तो मैं आज एक्सप्लेन करने वाली हूँ Loki Season 2 को, जिसका आप सब काफी टाइम से बहुत ज्यादा ही इंतजार कर रहे थे। आज मैं इसका पहला एपिसोड एक्सप्लेन करने वाली हूँ। इसमें टोटल छह एपिसोड हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के अब चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। एपिसोड की शुरुआत होती है जहाँ पे पिछले सीजन का लास्ट एपिसोड था, जो कि एक दूसरे टीवी में पहुंच जाता है जो कि पास्ट में है, और यहाँ पे टाइम कीपर की जगह कैंग द कॉन्करर की मूर्ति लगी है और टीवी के मेंबर्स यहाँ पे loki के पीछे पड़े होते हैं। यहाँ पे loki मोबियस को याद दिलाने की कोशिश करता है, लेकिन मोबियस उसे बिल्कुल पहचान नहीं पाता। loki वहाँ से भाग के एक गाड़ी में जाके बैठ जाता है जो कि टकरा के एक बिल्डिंग में पहुँच जाती है। अब यहाँ पर उसे केसी मिलता है और केसी भी उसे पहचानने से इनकार कर देता है। वो बहुत सबको समझाता है कि मैं loki हूँ, तुम सब मुझे जानते हो, लेकिन हर कोई उसे पहचानने से इनकार कर देता है। अब हम देखते हैं कि loki यहाँ पे ग्लिच करने लगता है। अब वो ग्लिच करके प्रेजेंट टाइम में पहुंच जाता है, जहाँ पे केसी उसे अच्छी तरीके से जानता है। अब यहाँ पे loki को समझ में आता है कि वो कभी पास्ट में चला जाता है और कभी प्रेजेंट में आ जाता है। अब हम देखते हैं कि प्रेजेंट वाले टीवी में हंटर बी फिफ्टीन मोबियस के साथ डिस्कशन करते हैं कि जितनी भी नई timeline स्टार्ट हुई है वहाँ पे काफी सारे लोग हैं, उनको हम मार नहीं सकते, उनकी भी लाइफ स्टोरी चल रही है। अब यहाँ पे इतनी ज्यादा कंफ्यूजन होती है, पीछे से कैसी आता है और बताता है कि मैंने अभी loki को देखा और वो सडनली गायब हो गया। अब यहाँ पे एक और टीवी का मेंबर होता है जिसका नाम है एक्स फाइव। अब वो भी यहाँ पे डिस्कशन करने लगता है, जिसको देखकर मोबियस काफी ज्यादा एक्साइटेड फील करता है। वो कहता है कि जज लेंसेयर के गायब होने के बाद तुम्हें नई मीटिंग में बुलाया गया है। हंटर बी फिफ्टीन और मोबियस को ये मीटिंग अटेंड करनी है। उसके बाद हम देखते हैं कि loki फिर से ग्लिच करके केसी के सामने आता है और वो उससे मोबियस के बारे में पूछता है। अब दूसरी तरफ मोबियस और हंटर बी फिफ्टीन सोच रहे हैं कि हमें जजेस को जाकर क्या बताना है क्या नहीं। अब यहाँ पे loki मोबियस को पीछे से आवाज लगाता है, लेकिन वो ग्लिच होता रहता है, तो मोबियस उसे इग्नोर करता है क्योंकि वहाँ पर उसे कोई नहीं दिखता। अब loki भी यहाँ पर वॉर रूम में पहुंच जाता है, लेकिन यहाँ पे टाइम कीपर्स की जगह कैंग द कॉन्करर की मूर्ति लगी हुई है। मतलब अब फिर से वो पास्ट में पहुंच गया और प्रेजेंट में मोबियस और हंटर बी फिफ्टीन जजेस के पास पहुंच जाते हैं। जजेस यहाँ पर गुस्सा है कि वो इतनी ज्यादा बढ़ती हुई टाइम लाइन्स को खत्म क्यों नहीं कर रहे हैं। अब हंटर बी फिफ्टीन समझाती है कि यहाँ पे भी बहुत सारे लोग रह रहे हैं, यहाँ पे भी उनकी जिंदगियां हैं, वो इतने सारे लोगों को एक साथ नहीं मार सकते। अब दूसरी तरफ loki परेशान हो जाता है कि मैं वॉर रूम में हूँ लेकिन मैं पास्ट में हूँ। अब इससे यहाँ पे एक टेप रिकॉर्डर मिलता है जिसे वो सुनता है, जिसमें उसे हू रिमेन्स और रेंसलेयर की आवाज सुनाई देती है, जिसमें हू रिमेन्स रेंसलेयर की तारीफ कर रहा है कि मैं बहुत खुश हूँ, तुम बहुत ज्यादा अच्छी हो, तुमने मेरी टीम को ज्वाइन किया, हम साथ मिलकर बहुत कुछ कर सकते हैं। अब दूसरी तरफ हंटर बी फिफ्टीन और बाकी जजेस में काफी ज्यादा बहस होने लगती है, जहाँ पर इनका कहना था कि इन timeline के साथ जितनी भी ब्रांचेस बनी है हमें उन सबको प्रोटेक्ट करना चाहिए, उन्हें डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए। और कुछ लोग यहाँ पे उसके अगेंस्ट होते हैं जो कि कहते हैं कि सिर्फ एक ही timeline रहना चाहिए। अब यहाँ पे जो मेन जज होती है वो ये फैसला करती है कि जल्द से जल्द फैसला लिया जाए और नई जितनी भी टाइमलाइंस बनी है उन्हें डिस्ट्रॉय नहीं किया जाएगा। और तभी हम देखते हैं कि अचानक से loki यहाँ पे ग्लिच करके पहुंचता है और मोबियस इसे इस पर पहचान लेता है। अब loki यहाँ पर बहुत कुछ बोलना चाहता है लेकिन वो कुछ बोल नहीं पाता। वो उन लोगों को यहाँ पर एक छड़ी के सहारे उस दीवार के पीछे बनी कैंग का फेस दिखाता है और कहता है कि ये सब इसकी वजह से हो रहा है और ये अब जल्द ही लौटने वाला है। अब यहाँ पे डिसीजन लिया जाता है कि इन्हें सिल्विया को ढूंढना है। अब यहाँ से मोबियस loki को लेकर निकलता है और उसे सारी चीजें एक्सप्लेन करने की कोशिश करता है और वो उसे ये भी बताना चाहता है कि वो बार बार पास्ट में ट्रेवल कर रहा है, लेकिन इस बात पर मोबियस को बिल्कुल भी भरोसा नहीं है क्योंकि उसका ये मानना है कि टीवीए में टाइम स्लिपिंग नहीं हो सकती। अब मोबियस ये डिसाइड करता है कि वो मिस मिनट के पास जाकर इस चीज का सोल्यूशन ढूंढेंगे, लेकिन loki बताता है कि मिस मिनट भरोसे की काबिल नहीं है और इसलिए मोबियस loki को लेकर एक रिपेयर सेक्शन में आके पहुंचता है जहां loki की मुलाकात ओबी से होती है। उसने मोबियस को तो पहचान लिया लेकिन मोबियस उसे पहचान नहीं पा रहा क्योंकि लगभग 400 साल बाद मोबियस और उसकी मुलाकात हो रही है और ये चीज मूवी को बहुत ही अच्छे से याद है। अब वो लोग पूरी तरह से loki की सिचुएशन समझे उससे पहले loki फिर से टाइम ट्रेवल कर लेता है और ओबी भी इसलिए कंफ्यूज है क्योंकि उसका भी यही मानना था कि टीवी में टाइम स्लिपिंग नहीं हो सकता। अब loki ओबी के पास में चला जाता है जहाँ पे फिर से उसकी मुलाकात ओबी से होती है जिसको वो सारे सिचुएशन एक्सप्लेन करता है और अब फ्यूचर वाले ओबी को भी सारी चीजें याद आती हैं क्योंकि पास्ट में ओबी loki को एक सोल्यूशन देता है। तो पास्ट वाला ओबी loki को बताता है कि टेम्पल और एक्सट्रैक्टर नाम की एक डिवाइस है जिसे मैं बनाऊंगा जो कि हमारी हेल्प कर सकती है, जिसके थ्रू तुम ये टाइम स्लिप करना बंद कर दोगे। तो loki उससे बोलता है कि जब भी मेरा दोस्त मोबियस तुम्हें फ्यूचर में मिले तुम्हें ये उसे देना होगा। और हम प्रेजेंट के ओबी को देखते हैं जिससे याद आता है कि हाँ उसके पास ये डिवाइस है और जो जो पास्ट में loki ने बोला वो वो प्रेजेंट में होता चला गया। और इस डिवाइस को यूज करने के लिए मोबियस को टेम्पोरल रूम में जाना पड़ेगा जो कि काफी ज्यादा डेंजरस है और ऐसा करने पर loki जितने भी टाइम लाइन्स में फंसा हुआ है वो सब एक्सट्रैक्ट होके निकल जाएगा और टाइम से आजाद हो जाएगा। ये काफी ज्यादा खतरनाक है और इसे सिर्फ मोबियस ही कर सकता है। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि पूरा टीवीए फ्लक्चुएट कर रहा है। अब ओबी को पता चलता है कि जितनी भी मल्टीपल टाइम लाइन्स थी उनकी वजह से टाइम लोन पे प्रेशर पड़ रहा है और जिसकी वजह से ये फ्लक्चुएशन हो रहा है। तो एक्सप्लेन करता है कि ये जो टेम्पोरल रूम है वो टीवीए का हार्ट है। जितनी भी सीक्रेट timeline चलती हैं, जो भी डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं और जो भी मल्टीपल timeline बनी है, इनको हमें रोकना पड़ेगा, इस लूम को कंट्रोल करना पड़ेगा। अगर हमने ऐसा नहीं किया तो काफी कुछ डेंजरस हो सकता है। अब टीवीए की गाइडलाइन भी खुद ओबी ने लिखी थी, जिसको आज तक किसी ने पढ़ा नहीं था। अब यहाँ टेम्पोरल रूम में सब लोग देखते हैं जो कि timeline डिस्ट्रॉय हो रही थी और सब बहुत ज्यादा डर जाते हैं। अब इन्हें उसे ठीक करना होगा और उसे ठीक करते हुए शायद loki भी ठीक हो जाए। और अब सिर्फ इनके पास पांच मिनट होते हैं कि अगर मोबियस ने सब कुछ ठीक कर दिया तो सब ठीक हो जाएगा, वरना सब कुछ बर्बाद हो जाएगा और loki एक ऐसे टाइम में फंस जाएगा जहाँ से वो कभी निकल नहीं सकता। और उसके बाद हमें पता चलता है कि सिल्विया को ढूंढने के लिए बाकी की टीम जा रही है। loki भी वहाँ पे जाना चाहता है, लेकिन तभी हंटर 15 कहती है कि सबसे पहले तुम खुद को ठीक करो, सिल्वी को वो खुद से हैंडल कर लेगी। मोबियस और loki आपस में बात करते हैं, तभी loki फिर से टाइम ग्लिच करता है और वो टीवीए के फ्यूचर में पहुंच जाता है। जब मोबियस उस timeline की तरफ जाता है उसको ठीक करने के लिए, उसी टाइम के बीच loki को टाइम स्टिक अपने ऊपर लगानी होगी ताकि सब कुछ सेट हो जाए। तो अब loki फ्यूचर में आ जाता है, अब उसके पास टाइम स्टिक नहीं है तो अब उसे उसे ढूंढना होगा। दूसरी तरफ मूवी प्रिपेयर करता है मोबियस को ताकि वो टाइम एक्सट्रैक्टर के थ्रू सब कुछ ठीक कर पाए। अब मोबियस अपना काम शुरू करता है और दूसरी तरफ loki भी लगातार टाइम स्टिक को ढूंढने लगता है। और हम देखते हैं कि फ्यूचर वाले टीवीए में timeline डिस्ट्रॉय हो गई है। मोबियस का काम तो खत्म हो चुका था, अब सिर्फ थर्टी सेकंड बचे थे loki के पास टाइम स्टिक को ढूंढ के अपने आप के ऊपर लगाने के लिए। अब यहाँ पर टाइम खत्म हो जाता है और ओबी को अनफॉर्चुनेटली उनका वो काम बंद करना पड़ता है। अब मोबियस भी एक्सेप्ट कर लेता है कि शायद loki अब टाइम में कहीं फंस चुका है, लेकिन हम फ्यूचर टीवी में देखते हैं कि loki के साइड में लगातार फोन बज रहा है और हम देखते हैं कि जिस फ्यूचर में loki था उसके सामने एक लिफ्ट खुलती है और उसमें दिखती है उसे सिल्वी। तभी loki को कोई टाइम स्टिक से हिट कर देता है और वो तुरंत ही मोबियस के टाइम में पहुंच जाता है। और फिर हम देख पाते हैं हंटर 15 ये देखती है कि इतनी सारी आर्मी टाइम डोर से कहीं पर जा रही है और वो कंफ्यूज होती है कि इतने सारे लोग सिल्विया को पकड़ने आखिर क्यों जा रहे हैं। इसके बाद ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है और हमें एक छोटा सा क्लिप सिल्विया का दिखाया जाता है जो कि 1982 का था और वो यहाँ पर एक रेस्टोरेंट में आती है और सभी लोगों को ऐसे देखती है जैसे उसे भी उनकी लाइफ जीनी है। सिल्विया यहाँ पर खाना ऑर्डर करती है और वो सब कुछ ट्राई करना चाहती है और ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। तो गाइस आपको ये एपिसोड कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and tata bye bye.